हरे क्रिश्न राधे राधे आप देखी पारे हो मैं आज यह लड़ू गोपाल का जो डबल साइड बेट सीट मैंने बनाया था उसे धोने जारी वह बहुत ही जादा गंदा लग रहा है तो मैंने यहां पे जेंटल लिया है आप कोई सा भी डिटर्जन ले सकते मेक शूर डाट कि आप उसे एक लिक्वीट शूप ले उसे आप अच्छे से बिगो ले तोड़े दर सोक करने के बाद आप इसमें अगर आपके इसमें तोड़ा-थोड़ा दाग ऐसे आप देख पारे हो मेरे इसमें बहुत जादा दाख हो गया है लडो का तो मैंने यहां प से तोड़ा साने चोर लेंगे और एक दोबार से थोड़ा थोड़ा रप करके देखेंगे ऊट रहा है क्या जब हम देख रहें नहीं उट रहा है तो मैंने यहां पे मैंने तनि लिया है थोड़ा सा और पानी आड़ कर लिया वैनीज थोड़ा सा लेके डर्जिन किसंग मैंने मिक्स कर दिया और ये बेट को आपको पाच मीनिट तक पानी के अंदर रखना है ताकि ये दाग चला जाए पाच मीनिट बात मैं अब देख पा रहे हो पहले से ये दाग थोड़ा सा मैं रब कर लूँगी तो आई होप चला जाएगा ये दाग बहुत सारा सवाल आता है कि ये अंदर में जो कॉटन ने वो कहा जाएगा फिर वो जल्दी सुखेगा के नहीं मैं आगे दिखाने वाली हूँ क्या होगा फिर मैं अच्छे से इसे धोलूँगी पानी से अंदर सिंथेटिक कॉटन है इसलिए ये बहुत जल्दी पानी छुट जाएगा पानी अंदर नहीं रहेगा ये हलका भी है एक दो बार अच्छे से धोने के बाद आपी देख की पा रहे हो ये एकदम अच्छे से साफ हो गया बार मौसम थोड़ा सा अच्छा नहीं है तो मैंने ये ड्राइ करने के लिए वर्शिन मैसीर में दे दिया सिर्फ ड्राइ करूंगी ड्राइ हो गया मेरा अब मैं इसे बहार टंगा दूंगी फिर जाके थोड़ा दिर बाद देख रही हूँ इतना जादा बारिश हो रहा है मैं क्या बताओ थैंक गॉड मैंने ये ड्राइ किया था ये धूप में होगा तो बहुत ही अच्छी बात है नहीं तो थोड़ा दिर वेट करना पड़ेगा रात तक आई हुप सुख जाएगा अभी दुफैर का ढाई बज रहा है तो आप देख पा रहे हो मेरा ये एकदम सुख गया है ये धूना इतना ही एजी है जैसे बनाते है वसे भी ढाधा एजी है हमेशा हमारे पास ये पास ये सवाल आता है क्या ये अंदर जो cotton रूवी है यह कैसा सुखेगा के नहीं सुखेगा यह अंदर से फिर से खोल के डालना पड़ेगा या फिर खोलना पड़ेगा फिर धोना पड़ेगा अब देखी लिए इतना आसानी से यह धुला दो सकते हैं अगर यह सिंपल डबल साइड बेड बनाना चाहते हैं तो मै इसका डेस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी आधेराद